हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? Sahil Education Point रुलही में आपका स्वागत है। हम लोग ncert के बुक एक्सरसाइज 5.3 का दूसरा नंबर क्वेश्चन का पहला है। इसमें योगफल ज्ञात करना है। जैसे क्वेश्चन दिया हुआ है सात प्लस दस पूर्णांक एक बटा दो प्लस चौदह प्लस डॉट डॉट प्लस चौरासी। देखिए video कुछ लंबा होगा। चलिए इसमें एन निकालना है। सबसे पहले पदों की संख्या निकालेंगे कि इसमें कितने पद है। जब पदों की संख्या निकल जाएगा, एन निकल जाएगा, तब हम लोग योगफल को निकालेंगे। इसलिए video थोड़ा बड़ा होगा। चलिए यहाँ ए बराबर कितना होगा? ए बराबर सात और डी बराबर दूसरा पद में से पहला को घटा लेते हैं, दस पूर्णांक एक बटा दो माइनस कितना होगा? सात, यानी दस दूना बीस एक इक्कीस बटा दो माइनस सात बटा एक, तो ये कितना हो जाएगा? दो एक का लस दो, यानी बटा के घटाव कर लीजिएगा तो हो जाएगा इक्कीस, तो हो जाएगा दो से दो कैंसिल हो जाएगा। हाँ तो दोस्तों एक बार फिर से गौर कीजिएगा, यहाँ ए बराबर है सात, डी बराबर दस पूर्णांक एक बटा दो माइनस सात, यानी दूस-, दूसरा पद में से पहला पद को घटा लिए। तो डी बराबर देखिए दस दूना बीस एक इक्कीस बटा दो माइनस सात बटा एक कर लिए हैं। अब बटा का घटाव इसको हम कर रहे हैं तो दो हो गया, इक्कीस माइनस चौदह बटा का घटाव है तो इक्कीस में से चौदह घटेगा तो हो गया सात बटा दो। अब अंतिम पद जो है देखिए अंतिम पद दिया हुआ है चौरासी, तो ए एन हो गया चौरासी, देख रहे हैं। अब इसमें हम लोगों को संख्या निकालना है, यानी कुल इस पद में कुल संख्या कितनी है, तो ए एन का फॉर्मूला लगाएंगे। तो ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one D. A N की जगह पर चौरासी लिख दिए, ए की जगह पर है सात plus N minus one D के जगह में सात बटा दो, या सात उतार दिए हैं, एन और सात बटा दो का गुना हो जाएगा सात एन बटा दो, माइनस का माइनस है, एक और सात बटा दो को गुना करेंगे तो सात बटा दो हो गया। अब देखिए ये चौरासी उतार दिए हैं, प्लस सात है तो माइनस सात, और इस सात एन तो यहाँ है माइनस सात बटा दो।
अब क्या करेंगे, चौरासी में से सात घटाएंगे, चौरासी में सात घटाएंगे सतहत्तर बराबर, ये काम करते हैं दो और दो का लस निकाल देते हैं तो हो गया दो, ये हो जाएगा, नहीं इसको छोड़ देते हैं, आगे हम लोग बढ़ेंगे नहीं तो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। यानी देखिए माइनस सात बटा दो है ना, तो प्लस यहाँ पर ला करके सात बटा दो कर देते हैं, क्वेश्चन कुछ छोटा हो जाएगा। तो सात बटा एन बटा दो, और फिर यहाँ बटा का जोड़ कर लेंगे, एक का दो का लस होता है दो, सतहत्तर दूना एक सौ चौवन प्लस दो से दो को भाग देंगे एक सते सात, ये सात एन बटा हो जाएगा दो। अब क्या करेंगे इसको कि जोड़ देंगे, एक सौ चौवन और सात को जोड़ देते हैं तो एक सौ चौवन और सात हो जाएगा एक सौ इकसठ बटा दो, एक सौ इकसठ बटा दो बराबर सात एन बटा दो। आड़ा तिरछी गुना कर दें, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा आपको एन बराबर इस सात एन, रुक जाइए, सात एन गुना दो, सात एन गुना दो बराबर एक सौ इकसठ गुना दो, देखिए एक सौ इकसठ गुना दो, या एन बराबर हो जाएगा एक सौ इकसठ गुना दो बटा सात गुना दो, सात गुना दो, दो से दो कैंसिल हो गया, सात से भाग देंगे एक सौ इकसठ को तो हो जाएगा तेईस, कितना हो जाएगा तेईस, यानी एन बराबर हो गया तेईस, पदों की संख्या हो गया तेईस। प्रश्न से हम लोग को निकालना है योगफल, तो योगफल का फॉर्मूला क्या होता है? योगफल का फॉर्मूला एस एन बराबर, इसका फॉर्मूला होता है एन बटा two, two A plus N minus one D, यही ना फॉर्मूला होता है। एस एन, एस एन की जगह में कितना, एन तो हमारा तेईस आया हुआ है, देखिए यहाँ पर तेईस है ना, देख रहे हैं तेईस है, तो एस एन की जगह पर हो गया तेईस, एन की जगह पर हो गया तेईस बटा दो, टू गुना ए की जगह में क्या लिखेंगे, सात आया हुआ था, सात था, प्लस एन की जगह पर कितना होगा तेईस माइनस एक, डी के जगह में मिला हुआ था सात बटा दो, सात बटा दो इसको लिख दिए।
तेईस बटा दो हो गया, सात दूना चौदह प्लस तेईस में से एक घटेगा बाईस गुना सात बटा दो, ग्यारह दूना बाईस, तेईस बटा दो, ये हो गया चौदह प्लस ग्यारह सते ग्यारह और सात का गुना सतहत्तर होता है। तो लिख दिए तेईस बटा दो गुना सतहत्तर और चौदह का गुना, सतहत्तर और चौदह को जोड़ना है, जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका इक्यानवे, इक्यानवे हो गया। तेईस और इक्यानवे का गुना कर दीजिए तो हो जाएगा बीस दो हज़ार तिरानवे। तेईस और इक्यानवे का गुना हो गया दो हज़ार तिरानवे बटा दो, दो हो गया। दो से भाग दीजिए दो हज़ार तिरानवे को, तो हो जाएगा दस छियालीस पूर्णांक एक बटा दो। यही आंसर हुआ। दोस्तों यह video आपको कैसा लगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर नहीं किए हैं तब, नए हैं तब बेल आइकन का बटन दबा दें कि आप पे बहुत आसानी से video मिल जाए, और लाइक का भी बटन दबाएं, शेयर करें। फिर हम लोग अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।